Hello and welcome to gradeupstudy.com तो स्वागत आपका आज किस वीडियो में आज किस वीडियो में हम आपके लिए लेगया है बाइलोजी का 5th lecture जिसमें कि हम पढ़ेंगे Cell यानि की कोशिका के वारे में ठीक है? तो देखिए Cell से काफी सारे question exam में बन चुके हैं ठीक है? और आपको पता ही है कि HP Police Constable में बाइलोजी का जो वेटेज है वो काफी जैदा है ठीक है? तो बाइलोजी को हम विस्तार फुर्दबत पढ़ेंगे ताकि कोई भी question अगर आपको एक्जाम में बन जाएगा तो आप उसको easily से कर लोगे ठीक है? तो तली इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले देखो कोशिका को हम English में बोलते हैं cell ठीक है? लेकिन अगर हम बात करें बाइलोजी में तो बाइलोजी में हम कोशिका को बोलते हैं cyto ठीक है? क्या बोलते है? साइटो और कोशिका के अध्यान को हम क्या बोलते हैं साइटोलोजी क्या बोलते हैं साइटोलोजी ठीक है और कोशिका की खोज किस ने की थी याने की unit है ठीक है तो इसको आपने ध्यान में रखना है चलिए अब दिखो एक कोशिक काफी famous है कि सबसे छोटी कोशिका किसमें पाई जाती है तो किसमें पाई जाती है माइको प्लाजमा में ठीक है? और अगर हम बात करें सबसे बड़ी कोशिका की सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है? शतर मुर्ग के अंडे की तो ये पांच चीजी आपको याद होने चाहिए सबसे पहले कोशिका का बाइलोजिकल नेम क्या है? सबसे बड़ी कोशिका किसकी है? शतर मुर्ग के अंडे की अगर कोशिका मानव शिरीट का सबसे चोटा अंग होता तो कोशिका से चोटी जीज़ कोई होती ही नहीं लेकिन यहाँ पी आप देख पा रहे हैं कोशिका के अंदर आपको mitochondria मिल जाएगा, nucleus मिल जाएगा, DNA मिल जाएगा ठीक है, endoplastic reticulum मिल जाएगा, lysozome मिल जाएगा, ribosome मिल जाएगा तो काफी सारे ऐसे parts हैं जो की सेल के अंदर पाया जाते है ठीक है, तो सेल एक सबसे चोटी इकाई है, सेल सबसे चोटा अंग नहीं है, ठीक है, इसको अपने ध्यान लखना है चलिए, तो सेल को हम कुछ इस टाइप से समझने की कोशिश करेंगे जैसे कि बहुत सारी एटों को अगर हम मिला दे ठीक है, तो एक दिबार बनती है, क्या बनती है, दिबार बनती है अगर हम चार दिवारे लगा दें और उपर छत लगा दें तो क्या बन जाता है एक कमरा बन जाता है ठीक है और बहुत सारे कमरों को अगर हम सिस्टेमेटिकल ढंक से अरेंज करें तो एक घर बन जाता है ठीक है तो वैसे ही बहुत सारी कोशिकां को अगर हम मिला दें तो एक tissue बनता है यानि कि उत्तक बनता है ठीक है और बहुत सारे उत्तकों को अगर हम मिला दें तो एक अंग बनता है ठीक है जैसे कि liver, आख, कान, नाख ठीक है तो यह हमारे अंग है और कुछ अंगों को मिलाकर एक शरीर बनता है तो यहां से आप इसको interrelate कर सकते हैं चलिए next चलते हैं तो अब हम बढ़ेंगे कि cell के अंदर होता क्या क्या है ठीक है हर एक term को हम deeply बढ़ेंगे और उनकी working जानने की कोशिश करेंगे क्योंकि यहां से जो question बनता है वो उनकी working से बनता है कैसे जैसे की mitochondria का का काम क्या होता है ठीक है lysozom का का काम क्या होता है ribozom का क्या होता है cell membrane का क्या होता है cytoplasm क्या होता है तो ऐसी terms की working बूची जाती है exam में ठीक है तो इनको हम अच्छी तरह से समझने की गोशिश करेंगे तो सबसे पहले है कोशिका जिल्ली जिसको हम बोलते हैं cell membrane क्या बोलते हैं cell membrane देखो तो यहां पे आप देख पा रहे हैं cell membrane क्या है ये ठीक है outer part देखिए जैसे कि जब हम सबजी लेने जाते हैं तो आलू हो गया प्याज हो गया मटर टमटर जो भी है उनको संभालने के लिए हमको एक थैले की जरूरत पढ़ती है पढ़ती है कि नी पढ़ती है तो वैसे ही इन सभी टर्म्स जो कि इसके अंदर पाई जाती है cell के अंदर पाई जाती है जैसे कि mitochondria, nucleus, DNA, RNA, lyzosome, ribosome अंदर संभाल के रखता है और यह जो cell membrane होता है यह plants और animals में होता है ठीक है लेकिन हम बात करें, cell wall के बारे में तो cell wall, सिर्फ सिर्फ plants में पाई जाता है कोषिकष का जीली यानिकि cell membrane, आपका plants में भी और India में भी पाए जाता है लेकिन cell wall आपका Only On Plants में पाई जाता आपको पता है कि हेमोगलोविन का काम क्या होता है तो oxygen को mitochondria कहुचाने में मदद करता है ठीक है? उसके बाद क्या होता है? उसके बाद mitochondria में एक ऐसा process जलता है एक ऐसा cycle चलता है जिसमें glucose की production होती है ठीक है? glucose बनता है और जो glucose होता है वो मानव शरीर में उर्जा का काम करता है यानि कि उससे हमें उर्जा मिलती है तो इसलिए mitochondria को शक्ति ग्रह यानि कि powerhouse या फिर उर्जा ग्रह के नाम से भी जाना जाता है क्यों जाना जाता है? क्योंकि इसका काम क्या है? ये उद्जा हो का तो अलवट वोन कोलिकर ने एक मरी हुई कोश्चका की अंदर मैट्रो कोंडरिया को देखा था उसके बाद उल्ट मैं ने इसके बारे में अध्यान किया था, ठीक है? तो अगर आपको वहाँ पे दोनों option देखने को मिलेंगे तो आपने कोलिकर को सही करना है ठीक है वैसे तो ऐसा होगा नहीं आपको इन दोनों में से कोई एक option देखने को मिलेगा ठीक है अगर आपको option में altman देखने को मिलेगा तो आपने altman पे टिक करना है तो mitochondria का काम क्या है कि ये क्या करता है ये उड़्या बनाता है तो इसीलिए इसको powerhouse के नाम से भी जना जाता है ख्लिए next जलते हैं next is centrosome क्या है centrosome अब देखो centrosome का काम क्या होता है centrosome कोशिका की भीवाजन करके नई कोशिकाओं का निर्मान करता है करता है अब देखिए जैसे हमारे श्रीर में कोई कट का निशान लगता है तो वो अपने आप भर जाता है ठीक है वो कैसे बर जाता है क्योंकि कोशिका के विवाजन होता है तो आपका जो घाव है वो भर जाता है समझे बात को तो कोशिका के विवाजन हमारे श्रीर में होना जरूरी है लेकिन जब ये बिवाजन out of control हो जाए यानि कि बड़ी तेदी से होना शुरू हो जाए तब वहाँ पर cancer हो जाता है ठीक है जब कोशिका का बिवाजन out of control हो जाए तो वहाँ पर cancer हो जाता है तो कोशिका बिवाजन सबसे अधिक कहां पर होता है लीवर में होता है ठीक है इसको अपने याद रखना है कोशिका का विवाजन सबसे अदि कहां पे होता है लीवर में होता है और मानव शरीर में एक ऐसा पार्ट है जहां पे ये कोशिका विवाजन होता ही नहीं है कहां पे नहीं होता ब्रेन में नहीं होता ठीक है क्योंकि वहाँ पे कोशिका का विवाजन होता ही नहीं है ठीक है जिसे के आपका जो जखम है वो भर जाए अब आप बोलोगे सर अगर ब्रेन में कोशिका का विवाजन होता ही नहीं है तो फिर ब्रेन कैंसर कैसे हो जाता है और अभी आपने मुझे बताया कि कैंसर मोंता है ठीक है इसी Neuron Cell डिवीजन होता है , लेकिंग ये 10% हिस्टा है ब्रेन का इसका नाम गैलियल सेल क्या नाम है गैलियल सेल इसमें कोश्चका को वाजन होता है और जब ये कोश्चका का विवाजन आउट ओफ कंट्रोल हो जाता है तब हमारे brain में cancer हो जाता है जिसका नाम है brain tumor वो किसके चारण होता है इस गेलिल चैल के करन्हों होता है ठीक है और neuron cell में जेल का विवाजन नहीं होता है ठीक के चलिए तो Centrosome की आपको working पता तो यह क्या करता है कोशिका का विवाजन करता है ठीक है चलिए, next जलते हैं next है ribosome, क्या है ribosome, तो ribosome की खोज किस ने की थी paladine की थी, तो ribosome आपका यहाँ पे देखिए, ribosome आपका रहा यह, यह जो डोट है इसको हम बोलते हैं ribosome ठीक है, अब देखते हैं इसकी working क्या है तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि ribosome की खोज किस ने की थी paladine की थी, चलिए अब थोड़ा यहाँ पे देखिए, structure में यहाँ पे आपको एक endoplastic reticulum देखने को मिल रहा होगा, ठीक है यह कोशेका में हड़ी का काम करता है तो इसके यह जो rough part है यहाँ पे यह जो ribosome है यहाँ पे यह क्या करते हैं, चिपक जाते हैं ठीक है, और यहीं पे ही protein का निर्मान होता है, समझे रहो ना यह जो rough part है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यह छोटे-छोटे dots है तो यह dots कौन से है, यही dots है जिसको की हम बोलते हैं, ribosome तो जब यह dots यहाँ पे चिपक जाते हैं तो protein का निर्मान करते हैं ठीक है, तो इसी लिए ribosome को protein की factory भी कहा जाता है ठीक है, question बनता है कि protein की factory इसको कहा जाता है तो ribosome को कहा जाता है क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये ribosome protein का निर्मान करता है, ठीक है, तो ribosome की working क्या है, ये protein का निर्मान करता है, चलिए, next जलते हैं, next जलते हैं, अब हम nucleus की तरफ, तो nucleus आपका ये रहा, ठीक है, तो nucleus की कोज किस ने की थी, Robert Brown ने की थी ने की थी, Robert Brown ने और cell की was किस ने की थी Robert Hook ने की थी, अब देखो जैसे कि मानव शरीर में ब्रेन मानव शरीर को कंट्रोल करता है, थीक है, वैसे ही cell में नियोकलिस जो है वो पूरे के पूरे cell को कंट्रोल करता है समझ रहे हो, यह जह nucleus है, यह पूरे cell को control करता है, यह mitochondria को बोलता है, कि तो उर्जा बना रहा है कि नहीं बना रहा है, बना रहा है ना, फिर ribosome को बोलता है, कि तो protein बना रहा है कि नहीं बना रहा है, मतलब यह सभी को control करता है, ठीक है, तो इसलिए इसे brain of cell और controller के नाम से भ रखना है कि लाइजोजोम की खोज किस ने की थी डी दूबे ने की थी ठीक है अब देखिए इसकी वरकिंग क्या है कि इसके अंदर एक इंजाइम होता है ठीक है इसके अंदर एक इंजाइम होता है जिसको हम बोलते हैं जल अपगटक इंजाइम याने की हैड्रोलेटिक enzyme है जिसको कि हम बोलते हैं hydraulic enzyme यह थोड़ा सा इन पर शिरकाब कर देता है ठीक है क्या करता है जिससे कि यह वहीं पर नश्ट हो जाते है ठीक है अब देखिए यहां पर यह आपका cell है ठीक है यह आपका इस पूरे cell को नश्ट करने का काम कोन करता है लाइजोजोम करता है और लाइजोजोम का होना भी जरूरी है अगर माल लिये जाए कि मेट्रोकॉंड्रिया काम करना बंद कर देता है तो वो दीरे-देरे सडना शुरू हो जाता है और फिर वो दीरे-देरे पूरे सेल को ही गिला कर रख देता है तो उसको नश्ट करना जरूरी हो जाता है तो उसको नश्ट करने का काम को नश्ट करता है लाइजोजोम करता है ठ इसलिए R BC की मिरत्यु स्प्लीन में होती है यानि कि पलीहा में होती है इसलिए R B C का जो सेल है वो खुद में नस्ट नहीं होता है यह स्प्लीन में जाके नस्ट होता है जिए इसका जीवनकाल 120 दिन होता है इसी Р AVC का का जीवनकाल 120 हीन होता है अगर A A Concland from Gleich yang dave ठीक है और सपलीन को RBC का कवर गरह के नाम से भी जाना जाता है ठीक है अब थोड़ा आप यहाँ पे देखिए साइटोप्लाजम देखिए यहाँ पे जितना भी लीकुड वाला पार्ट है इसको हम बोलते हैं साइटोप्लाजम ठीक है अगर यह लीकुड इसमें होता ही नहीं तो सेल के जो भी पार्ट है वो आपस में तकरा जाते ठीक है तो इनको अपनी पोजिशन में बनाया रखने के लिए यह जो लीकुड है यह होना जरूरी है ठीक है जिसको की हम बोलते हैं साइटोप्लाजम और इसी साइटोप्लाजम में 80% पानी होता है ठीक है 80% पानी होता है और अगर इसमें 1% पानी की कमी होती है तो आपको प्यास लगना चुरू हो जाती है ठीक है और इसी 80% में अगर 10% की कमी आ जाती है पानी में तो मिर्ट्य हो जाती है तो ये भी आपको याद रखना है चलिए next चलते हैं next है गुंड सुत्र यानि कि क्रोमोजोम अब देखिए आपने पढ़ा था कि cell के अंदर एक nucleus होता है तो nucleus के अंदर 46 क्रोमोजोम होते हैं कितने होते हैं? 46 क्रोमोजोम होते हैं यानि कि 23 जोडी क्रोमोजोम होते हैं अगर आपको एक्जाम में पुछा जाए कि मानव cell में कितने क्रोमोजोम होते हैं तो 46 क्रोमोजोम होते हैं या फिर अगर जोडी में पुछा जाए तो 23 जोडे क्रोमोजोम होते हैं और इनकी shape कुछ इस type से होती है, ठीक है, देखिए, यहाँ भी लिखा भी हुआ है, यह कोशिका के केंदरक में पस्तित रहता है, यानि कि nucleus, nucleus को हम बोलते हैं, केंदरक, तो यह cell के अंदर जो nucleus होता है, उसमें उपस्तित रहता है, एक कोशिका में इसकी संक्या 46 होती है, ठीक है, यह आपका एक cell आ गया, इसके अंदर nucleus है, ठीक है, nucleus को हमने जब भाड़ के देखा, इसके अंदर total 46 chromosome पाए गए थे, तो 46 chromosome एक कोशिका में पाए जाते हैं, अब थो सेम होते हैं, लेकिन difference कहां पे हैं, इन दो chromosome में, ठीक है, जो male में होते हैं, वो होते हैं, एक स्ट्रक्चर है, वो सेम रहता है, ठीक है, एक male की kidney, female में लग जाती है, female की kidney, male में लग जाती है, male का दिल female में लग जाता है, female का दिल male में भी लग जाता है, ठीक है, यानि कि जो parts है, वो बिल्कुल सेम है, ठीक है, तो सिर्फ दो chromosome के कारण ही, male और female में 10% का difference देखने को मिलता है, बकि 90% जो structure है, वो बिल्कुल सेम है, ठीक है, चलिए, अब अगर हम chromosome को फाड के देखें, त ठीक है, और आपने करीबार सुना होगा DNA test, तो इसी DNA का test करके ये पता लगाया जा सकता है, कि कौन किसका सगा है, ठीक है, चलिए, next लते हैं, तो देखो एक question यहाँ से बनता है, जिसमें आपको पूछा जाता है, कि मानवीर cell किस cell के अंदर आता है, तो किस cell में आता है, य अगर हम बात करें, यू केरियोटिक सेल, तो वो प्लांट्स में भी और एनिमल्स याने की जीव और हिूमन बिंक्स में भी पाया जाता है, अब देखिए यहाँ पे difference क्या है इन दोनों सेल्स में, देखिए, जो प्रोकेरियोटिक सेल होता है, इसमें कुछ टरम्स मिस होती है जैसे कि माई ट्रोकौ ट्रीया ऐसे का प्लॉक्ष तर्फ और नहीं पाया जाता Algum चाल ए sandhah सब्सक्राइब क करेंस थे हैं और जल्ली के अंदर पड़ा हुआ होता है लेकिन प्रिक तो इन दोनों में difference है उसी कारण इसको हमने two parts में डिवाइड किया था ठीक है प्रोकेरियोर्टिक सेल और यूकेरियोर्टिक सेल तो ये था हमारा आज का lecture तो I hope आपको ये वीडियो अच्य लगी होगी काफ़े कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिला होगा ठीक है? तो वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो वीडियो का आप एक like करें यूद्ध का आपके एक like से मुझे motivation मिलती है वीडियो को share करें और अगर आपने अभीतेल चैनल को subscribe नहीं किया है आप हमारे साथ Facebook पर भी जूड़ सकते हैं इन तेनोंका लिंक आपको हमारे इस वीडियो के description में मिल जाएगा तो वहाँ पे आप directly click करके हमें follow कर सकते हैं देखिए अभी आपने self के बारे में पढ़ा तो काफी सारी चीजी आपको clear हो चुके होगी तो आपके लिए मैंने mock test बना के रखा हुआ है आपको करना क्या है कि वीडियो के description में जाना है वहाँ पे आपको mock test के सामने एक link मिल जाएगा तो आपको उस link पे click करना है और आप हमारे website पे चले जाएगे और वहाँ पे आपको mock test लगा के जाना है ठीक है जिसे कि आपको सबसे पहले तो यह पता चल जाएगा कि आपको उन में से कितने question आते हैं और दूसरा आपको यह पता चल जाएगा कि exam में question कैसे बनते हैं ठीक है तो mock test को आपने जरूर लगाना है तो मिलते है next video में तब तक के लिए जाहिए